मैं आपका डॉक्टर आवयशागवाल समें इंपायदिनकल्केरन इंप्ल civर्ण इंटर् जैसे कि अपने पहले एपिसोड में रेखा हैए रिवूबिल प्रोस्यूट के बारे में तो आज हम अपने एपिसोड 6 में इप्स प्रोस्यूट के बारे में बात करेंगे यह बहुत से type के होते हैं अगर सिर्फ एक दात missing हो तो अपन implante place करकर उसमें cap लगा देते हैं अगर 1 से 2 दात missing हो तो उसमें अपन 2 implant लगा के उसमें bridge लगा देते हैं और अगर patient के मुह में 1 बहुत नहीं हो तो उस condition में all on 4 या all on 6 यह ऐसे type के processes होते हैं जिसमें अपन 4 इंप्लांट या 6 इंप्लांट प्लेस करके full arch of teeth को अपन fix कर देते हैं जो कि patient निकाल नहीं पाते हैं खुद से condition ऐसी होती है जिसमें हम conventional implant प्लेस नहीं कर पाते हैं क्योंकि मुँख की jaw bone काफी घुल गई होती है और वो काफी नीचे आ चुकी होती है तो उस condition में हम बेसल implant प्लेस कर देते हैं जो बोन के सबसे नीचे वाली परत cortical bone में जाके प्लेस हो जाते हैं इसे patient को हम denture देते हैं ये कुछ type थे implant supported fix prosthesis के लेकिन हर एक case अलग होता है हमें blood investigation और radiographic investigation से decide करना होता है कि कौन सा case आपके लिए सही है और विजानकारी के लिए हमारे आने वाले एपिसोड से ready रहे हैं Thank you, have a nice day and a healthy smile